हम 90% हैं, हम राजा हैं देश के, 10% लोगों में से भी मुठी बर लोग जो हैं, पूरे 10% लोग भी नहीं, वो देश को लूट के खा रहे हैं, अडानी जी, अंबानी जी, इस प्रकार के दूसरे लोग, अमिच्छा जी और मोधी जी के साथ मिलके, मोहन भागोजी के साथ मिलके, वो देश को लूट रहे हैं, तो मोधी जी, ये पाप हम सब करेंगे, हम इंसान को इंसान के बराबर मानते हैं, जो लोग इसे पाप समझते हैं, इंसान को इंसान के बराबर मानने का, हम ये पाप करे था खुदी बनाया था ना अपने आपको तो जब खुदी बना रहे हैं तो एक योगी जी है उनके और एक अमिच्छा जी है जो तड़ी पार रह चुके हैं योगी जी है उन्होंने अपने उपर से 302 के मुगत में अटा ली तो अपनी कलम से अपने सारे पापों का धोने का क काम जो कर रहे हैं हम बेट कर वादियों को टच करके दिखाओ आप लोग हम बताएंगे आपको मोती जी की सरकार को 2024 में वहीं पहुचा देंगे जहां से इनकी सुरवात हुई थी तान को तहशनेश करना चाहती है जिस तरह से गैर कानूनी तरीके से काम कर रही है ये इसमे हुचाब कोई शखने है कि सरकार को इंखाल के फहाँ कना ही है सरकार चाती है इस देश में शांती वेवस्ता न हो हमारे सारे देश के सांधोनों को बेचकर हमारी नोक्रह चीन लिए एजूकेशन को महांगा करके हमारे भोजन समाज के लोगों से पढ़ाई चीन लिए और संसादनों पर केवल 10% लोगों का कबचा है अब हम मौजूद है बिश्व विद्याले दिल्ली विश्व विद्याले की सडकों पर जो है मार्च आप देख पा रहे होंगे कितनी बड़ी संख्या में यहाँ पर लोग मौजूद है आपको बतादे कि डॉक्टर रितु का जो प्रदेशन चलता था एक महीने से जादा का समय हो गया है धरने पर बैटे हुए लेकिन कोई कारवाई ने कीगी है उसके बाद जो है तमाम लोगों ने और जिन्ता ने मिलकर जो है पैदल मार्च निकाल दिए गया को बता दी थी इसमें बड़े दिगज लोग है और अभी हम आसाद भानू प्रताप मौजूद है इनसे बात करने के कोशिश करेंगे सर क्या कहेंगे आज पैदल मार्च जो है इतनी बड़ी संख्या में आई है यह सरकार को चेतावनी है या तो सम्विधान के तहत काम करें कानून के तहत काम करें अगर नहीं होगा तो यह तो एक पहला केवल उसको चेतावनी देने के लिए प्रदर्शन है अगर नहीं होगा तो इससे बड़े प्रदेशन होंगे, सरकार की एट से एट बजा देंगे नारे लग रहे हैं, ये सरकार बदलनी है निश्चीत रुप से सरकार बदलनी अगर नहीं सुनेगी तो और सरकार का जो रवया है जिस तरह से वो सम्विधान को तहशनेश करना चाहती है जिस तरह से गेर कानूनी तरीके से काम कर रही है ये इसमें कोई शक नहीं है कि सरकार को उखाल के फैकना ही है इसलिए जो बात कही जा रही है अगर लोगों का हक आप मारते हैं समाज का हक उसे नहीं देते हैं, उसके अधिकार नहीं देते हैं, उन्हें नियाई नहीं देते हैं, तो सžटख पर उतरना पड़ेगा और सरकार को बदलना पड़ेगा, यी चेताव नहीं है。 इपने नाम दिया पैदल मार्च का कहां से कहां तक जा रही है यह अभी जो यह चलेंगे हम लोग वी सी के आफिस तक जाएंगे जो वाइस रांसर दिल्ली का उसके वहां तक जाएंगे ओपिस तक वहां तक यह मार्च है अभी कितने लोग यहां पर आय हुए ए侈 आप देखो ना वहां से लेकर वहां तेक 14 तरब लोग यह तो पूरी संख्या जहां किया है कहां कहां से लोग आये है उह भिन भिन संगठ लोग है और भिन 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 पार्टियों के लोग है और दिल्ली के अलावा इसमें जो पूरे भारत वर्ष से यहां पर लोग जो है इकठा हुए है डॉक्तर रितु को समर्थन देने के लिए यह आगे और बढ़ेगा अभी आप देखेंगे आगे और बढ़ेगा अगर सरकार नहीं मानती है तो सरकार वाकई में चाहती है कि यह सब आंदोलन नहों लोग साड़क करने में लगी होती तो लोगों को न्याइदे रही है और ना ही लोगों की सुरक्षवें कर रही है सरकार ने रोजगार दिया नहीं सरकार ने महंगाई कम नहीं की सरकार ने किसानों को नहीं नहीं दिया सरकार ने मज़ूरों को नहीं नहीं दिया सरकार ने सिख्चा के छेतर में जो टीचर्स हैं उनको नहीं नहीं दिया सिक्चा नीती बदल के देश का बेड़ा कर रही है इसलिए सरकार कहीं भी किसी भी हालत में शांती विवस्था कायम नहीं रखना चाहती सरकार चाहती है इस देश में शांती विवस्था नहो इस देश में लोग संघर्च करें और वही सब कुछ हो रहा है अगर सकाली मंदारी से चाहती तो काम करते हैं लेकिन काम नहीं कर रहे हैं केवल भाशन बाजी है केवल जूट बोला जा रहा है लोगों का गुम्रा किया जा रहा है आपको बता दे कि यहां पर भारत के अलग अलग राज्यों से पंजाब राजिस्थान हर्याना तमाम लोग आए हुए हैं और महमूद प्राचा का बाशन जर्ट पर संसद है प्रधान मंत्री सुध नहीं लगते हैं क्या कहा है कि यहां पर देश है किसी एकदानी सारे आदा है हर कोई दलत होए कोई ब्रह्मन जाती होए कोगे देश सारे जाद देश है पार्त देश है एस कार के मोदी सामनों सोचन दी लोड़े आरे अससी बीजीपी जेड़े की एक गरीबाते जुलम करना कहते हत्याचार करना जैंकी डक्र रितु सेंगनों एक इतना जुलम हो या जाती वादते जाते हंकार यह वह लोगोगो खालसा पांत शुरू तो जुलम दे खलाब ख ज़ए जो जड़े तखे कार इजादे खलाफ जान दा है एस कार के जुलमन मदे नाड सदा ख़ड़े जिते भी जोलंव होएगा के इसा डीटी पैनल होड़ना भी कहना जुलम वह पेंगा कोई होड़ जाते आथा हांकारी किसी होड़ना भी तका करेगा आशिए पर बतादे कि तमाम दिगज लोग यहां पर आए हुए हैं पंजाब हर्याना तमाम लोग जो है सर क्या कहेंगे आज जो लोग कह रहे थे कि 10-5 लोग है आज आपने इतनी बड़ी रैली खड़ी करती क्या कहेंगे ये बहुजल समाज जाग रहा है और ये जो उत्पीडन लगाता हैं हमारे लोगों के साथ बढ़ा है हमारे सारे देश के सादोनों को बेचकर हमारी नोकरें चीन ली है एजुकेशन को महांगा करके हमारे बोजन समाज के लोगों से पढ़ाई चीन ली है और एक के बाद हम देख रहे हैं चारो तरफ हमारे समाज के साथ उत्पिडन बढ़ता जा रहा है मनुवादी प्रहमनवादी वेवस्ता लगातार भूजन समाज के लोगों की हकमारी कर रही है इसलिए ये तो हो नहीं है एक दिन तो रोड पे उतरके इस लड़ाई को लड़ना पड़ेगा समयधानी तरीके से जैसे डॉक्टर बाबा सहब अंबिट कर लड़ते थे और आज तो ये साहब ही तो क्या सरकार तो बिलकुल खतम होने वाली है ये मोदी जी की सरकार को 2024 में वहीं पहुचा देंगे जहां से इनकी सुर्वात हुई थी चुकि ये अन्याय करने वाली है ये बाबा सहब के समिधान को बदल के लोगतंतर खतम करके मरुसमृति का सासन लाना चाहते है इसलिए इन्होंने देश के सारे संजादन दोचार पुझी पतियों के हाथ में सोब दिये है इसलिए ये लोग देश के सारे संजादन को बेशते जा रहा है एजुकेसिन को महंगा करके मिजोर्टी से यह बढ़ाई छीन रहे हैं साथी साथ महंगाई बढ़ गई बिरोजगारी बढ़ गई एक एक करके इन्होंने पूरे समाज की हालत खराब कर दी है इसलिए अब एक अच्छी बात हुई है कि जो हमारे महापूर्स कहते थे जैसे मानवर कांसराम साथ ने कहा था बहुचन समाज 85% है मैं तो बिहार की सरकार का धनवाद करूँगा उन्होंने जाती कि जो गन्ना करा कर उसके आंकड़े जारी किये है उन आकड़ों से भी यह साबित हो गया कि बहुचन समाज वास्तों में 85% है और एक और चीज सामने आई है कि 90% देश के संसादनों पर केवल 10% लोगों का कपचा है मुझे आज याद आती है जगदेव बावु कुश्वा की बात सो में 90 सोसिते सोसितों ने ललका रहा है धंडर्ती और राजपार्ट में 90 भाग मारा है तो वो 90 भाग अपना लेने का अंदोलन सुरू हो चुका है पुरे देश के अंदर अब हमारे समाज के हकमारी नहीं होगी बहुचन समाज जिसकी जतनी संक्याब आरी उसकी उतनी हिस्सेदारी इस लडाई को तेजी से पूरे देश में हम बढ़ाने वाले है और आने वाले तीन दिसंबर 2023 को रामलीला मैदान में लाखों लोग इखटा होंगे बहुचन समाज के और वहाँ पे जो डॉक्टर बाबा से बंबिटकर का असल उनकी जो डिमांड थी सेपराट एलेक्टरल परतक निर्वाचन चेत्र हम फिर से वो परतक निर्वाचन चेत्र की मांग को मजबूती से आने वाले तीन दिसंबर को रामलीला मैदान दिल्ली के अंदर उठाने वाले कि स्थी एश्टी विधायक और सांसदों को केवले एश्टी एश्टी के ही लोग वो डाले चुकि जब तक यह नहीं होगा तब तक हमारे सांसद विधायक कभी समाज की आवाज नहीं बन पाएंगे वो उसी तरह अलग-लग पार्ट प्रियों के पपिट्स बनके रहेंगे आपको बता दे कि इस मार्च में तमाम दिगज लोग शामिल है और तमाम सोशल एक्टिविस्ट वो सभी शामिल है और अभी बात करेंगे अड़ोकेट महमूद प्राचा से क्या कुछ कहना चाहेंगे सर इतनी बड़ी पैदल मार्च निकाल रहे हैं हमें और कुछ चाहिए ही नहीं हमें कोई और चीज नहीं चाहिए हमारा समाज जाग जाए हम लोग 90% हैं अभी बिहार की जनगर्णा ने यह साबित कर दिया हम लोग तो 90% हैं हमें अपने समाज को जगाना है कि SC, ST, OBC, Muslim, Sikh, Christian, Baud यह सब एक हैं हम 90% हैं हम राजा हैं देश के 10% लोगों में से भी मुठी बर लोग जो हैं पूरे 10% लोग भी नहीं वो देश को लूट के खा रहे हैं अदानी जी आमबानी जी इस प्रकार के दूसरे लोग अमिच्छा जी और मोधी जी के साथ मिलके मोहन भागवट जी के साथ मिलके वो देश को लूट रहे हैं चाइना और पाकिस्तान के साथ हाथ मिला कर देश को कमजोर कर रहे हैं अब देश का जो बहुजंग समाज है 90% जो है बिहार की जंगर्णा के इसाब से जाग गया है अब देखो आप क्या होगा बहुजी जी कहरे है पाप किया है जंगर्णा करा के भाईयों को भाईयों से बाण दिया बिल्कुल मनुवात की नजर में यह पाप था कि कोई किसी भी व्यक्ति ब्रामनों के अलावा एजुकेशन आसिल करें पढ़ाई लिखाई करें यह तो पाप ही था ना किसी भी व्यक्ति के जो जिसके छुआ छूत लागई होती थी बावा साब ने जो बोला था ना मैं उसको कोई छूना भी पाप था ना अगर महिला ढोल गमार शुत्र पशनारी का पीटा ना जाए तो ओ अपराद और पाप ही था ना तो मोधी जी यह पाप हम सब करेंगे हम ना हम इनसान को इनसान के बढ़ाफर मानने का हम यह पाप करेंगे जो लोग यह कहते हैं कि पढ़ाई लिखाई नहीं करेंगे उपॉष लोग यह कहते हैं कि हम स्तन्ट एकस लगाएंगे और हम लोग उसका विरोद करेंगे, अगर मोधी जी को पुर्ने नहीं बन जाता, पूरी दुनिया की नजर में। जब तक बावसाब डॉक्टर भीम्रावंबेटकर का समिधान इस देश का विधान नहीं बन जाता एक्चुली इन लेटर एंड स्पिरिट ये पाप हम करते रहेंगे मोधी जी और आप जो पाप कर रहे हो ना इसको पाप कहके उसको भी हम बेनकाब करेंगे पापी आप हो अ जब खुदी बना रहे हैं तो एक योगी जी हैं उनके और एक अमिच्छा जी हैं जो तड़ी पार रह चुके हैं योगी जी हैं उन्होंने अपने उपर से 302 के मुकद में टाली तो अपनी कलम से अपने सारे पापों का धोने का काम जो कर रहे हूं वह हम चलने नहीं किसी अंबेटकरवादी की तरफ टेड़ी नजर से भी देखा तो उसका अंजाम जेल की सलाके होगा या दोलत्राम कॉलिज का गेट नमबर 4 आगे है मेरे ख्याल से आगे हैं आने वाला है और इसकी शुरुआत इस जातिवादी क्रिमिनल रस्स की एक स्टूच मोहन त्ता को जी अमिच्चा जी मोधी ची के डारिक नॉमीनिय को जेल भीजवाकि से शुरुआत की यह अंद् यहीं खतम नहीं होगा एंफ्सकों खतम करके यह अंद्ध जब समाप्त हो다 जब आम जब समाप्त होगा जशक्मरा अंबेटकर कि अख शर्ता लेटर इंप्रिट में अपलाई होगा इस देश में ये अंदोलनतफ समाप्त होगा जब बहुजनों की सरकार बनेगी ये अंदोलनतफ समाप्त होगा जब एक भी दुखी पिड़ित परेशान व्यक्ति नहीं बचेगा देश में क्या कहेंगे सर का सिक्षमाद जो है पूरे डॉक्तर इतु के समर्थन में आ चुका है देखो जड़े सिक्षमाइद दिगाल या जा खाल सा पंत दिगाल लिए खाल सा पंत दे शुरू तहीं जुल्मने नाल खड़ द है साटा किसे ना वैरनी सटा जूल्मने नाले जै कोई भी जाते ही हंकार चे मन्नुरवादी बमनवादी शताथ चल के जाँ डक्टर रिटू सेंगनू जाँ आपके शबत बोले जाँ जाँ पात लून नीमाद कोन भास ते हना येषी कारके खाल साथ मंत्याई सी डटके ड्क्टर रिटू सेंग दे नाल खडे पूरा सेक स सब्सक्राइब करें लिए सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब भारत का समिधान द्वारा निर्धारित भारत की सीमाओं को अक्षुन रखेंगे ये काम भी हम लोग अंबेट करवादी करेंगे मनुवादी तो 2000 किलोमीटर जगा चाइना को गिफ्ट में दे चुके हैं हमारी सेनाओं को जो वह करना चाहते हैं अपनी जगा वापिस लेने क मोदी जी कर रहे हैं अगर बहुजनों की सरकार आईगी तो सबसे पहला काम करेंगी वह अपनी 2000 किलोमीटर जगा वापिस लेने की वह कोई भी व्यक्ति जो भारत तोड़ के दूसरे किसी देश का नाम भी लेता है उसको या तो समझा के ठीक करने की या जेल में डाल के ठी मोदी जी कह रहे हम लगातार शांती विवस्ता कायम करने के लिए कारियरत है उन्होंने संजै सिंग को इडी उठाकर ले गई पत्रिकारों को जो है दिल्ले पुलिस उठाकर ले गई और साथ दिन के रिमांट पर है कह रहे हैं यह सब शांती विवस्ता के लिए किया जा र यानि के जूटा इल्जाम लगा के उसको हम छोड़ेंगे नहीं भारत के समिदान और कानून के इसाब से जेल पिजवाएंगे और लंबे टाइम तक जेल रखेंगे खुला चैलेंज है अंबेटकर वादियों को टच करके दिखाओ आप लोग हम बताएंगे आपको तो जाहि जो से लोग यहां पर आये है और बहुत बड़ी संख्या में भाश धीर, मोग यहां पर आप देख पा रहे होंगे तश्वीरों में कितनी बड़ी संख्या है कि हैंगी मैम जो एक समय पर चाहा RPG फासा की संख्या घंगा सदको पे निली करांती आप देखोगे बहन आपने का हजार लोग यह ट्रेलर है पिक्चर अभी बाकी है तेरे लॉट से नार प्लान एंट स्ट्राटेजी आप देखते जाओगे आगे अगे होता है क्या यह पूरी उनिवस्टी में उखाड़ना है हमें जातिवादियों का बेड करवाद का ही राज चलेगा और किसी का राज नी चलेगा इस देश में हम जो कहेंगे वो होगा जो गुंडे मवाली चौर वो कहेंगे वह नहीं इस देश में भेन बेटी की इजट आभरू को बचाया जाएगा इंसिटूशनल मेटर्स रोके जाएंगे दलितों के साथ उर्पीड़ना होती रोकी जाएगी सीधी तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं कितनी बड़ी संक्या में जो है यहाँ पर लोग दिखाई दे रहे हैं आपको साफ तौर पर दिख रहा है तमाम जो है रैली चल रही है पैदल मार्च चल रहा है इस पैदल मार्च का नाम दिया गया है नयाए मार्च कहा गया है और आप पोस्टर देख पा रहे होंगे किस तरीके से जो हैं तुमाम लोग यहां पर मौजूद हैं आए हुए हैं दूर दूर से अलग-अलग शेहरों से लोग यहां पर आए हैं डॉक्टर रितु के समर्थन में पोस्टर लेकर चल रहे हैं तुमाम भी मार्मी के भी लोग हैं तमाम संगठनों से लोग आए हुए ह करते हैं आई देश के अंदर और भी लोग यात्तरा ही निकलते हैं भीड़ और भीड़ से हमसे ज्यादा लोग जो है और भी बहुत सारे लोग है अगर उन पर तो आरोपनी लगते मुझे रखता ही आपका ही आरोप है सनातन सिर्फ और सिर्फ उस तरह से है जिस तरह से पहले वोट लेने के लिए हिंदू था आज नया शब्द जो है आज नया प्रॉपगंड़ सनातन है और कुछ नहीं और कि ये लगत्त के अंदर लोगतंतर की हत्या में जिस तरह से जो सरकार के खिलाप बोले हैं उनको जेल में डाला है यह कहीं ना कहीं यह कही नहीं जो है इस अहलात को दिखाता है य regen beauty के महुआज उठाएंगे तो उनको मांवधी बता दिया जाएगा उनको नक्सली बता दिया जब देशके अंदर Mental AG अपने चक्षाएगां परहता है तो क hommes agree them पर संजीड मेंके लोगों के सब्सक्राइब शिकार, जॉलघ में वाली है अगर अन्वरान में ऑन बटाना, तो पे ऩंवर्म कश्याब जैसे लोगों पे संजीब जैसे लोगों पे और क्या नाम ता उसका वो जो चीकता था कुटी की तरह बोलता है भारत बोलता है भारत कुन सा था हूँ अनव गोशवामी जैसे लोगों पे यूए पीए लगा के उनको जेल में डालने चाहिए जिससे देश में लोकदंत्र बचा रहा है जिससे इस देश के अंदर कमजोर बंचितवर के लोगों की आवाज लगातार उठती रहे हमारा मीडिया बहुजन मीडिया है हमारा मीडिया इस देश के अंदर कमजोर बंचितवर के लोगों की आवाज उठाने वाला तमाम आप साथ तोर पर देख पा रहे होंगे किस तरीके से जो है डॉक्टर रितु का जो है प्रदर्शन चल रहा है और तमाम लोग यह अपना संख्या में आये हुए है डॉक्टर रितु खुद मंच का संचालन कर रही है और तमाम लोग उनको सुन रहे हैं पूरी बाचीत पर अपने प्रतिकरियाज जरूर दीजे कैमरमेन आशिष क निशनल दस्तक की आपसे गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो निशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं निशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़ कर दो